Chirag Paswan पाँच जुलाई को आशीर्वाद यात्रा निकाल रहे हैं। उसी दिन पासवान जी का, रामविलास पासवान जी का जन्मदिवस है। अब बात यह उठ रही है कि Chirag Paswan अगर पटना आएंगे तो कहाँ जाएंगे। ऐसा लग रहा था कि Chirag Paswan तीन जुलाई को आएंगे, चार जुलाई को आएंगे, मगर अब तय हो चुका है कि वह पाँच जुलाई को ही पटना में उतरेंगे और वहीं से हाजीपुर जाएंगे। चाचा पशुपति कुमार पारस ने सुझाव दिया था कि वह अपने लोकसभा क्षेत्र जमुई से करें यह यात्रा। वहीं आशीर्वाद यात्रा तय कर लिए थे Chirag Paswan. जो यह कलह हुआ लोक जनशक्ति पार्टी में, उससे पहले ही, यानी कि आज से तीन सप्ताह पहले ही ये बातें तय हो चुकी थी। उसके बाद फिर बातें आई कि Chirag Paswan पटना आएंगे, उसके बाद जाएंगे कहाँ? क्या पटना के वो जो मेन कार्यालय है एयरपोर्ट के बगल में ही, वहां पर जाएंगे? अपने ही प्रदेश कार्यालय में Chirag Paswan जो राष्ट्रीय अध्यक्ष होने का दावा कर रहे हैं वह नहीं जा पाएंगे, क्योंकि वह कोई ऐसी कलह नहीं चाहते हैं। उनके प्रदेश अध्यक्ष का कहना था कि बिल्कुल ही नियम और कानून कायदे से वह चल रहे हैं, वह किसी भी प्रकार की कोई मतभेद नहीं चाहते हैं अपने चाचा पशुपति कुमार पारस से। अब भी अभिभावक और गार्जियन ही बता रहे हैं। वहीं चाचा पशुपति कुमार पारस का भी झुकाव उनके तरफ हुआ है और वह सुझाव देते हुए नजर आए हैं। मगर Chirag Paswan को अपनी ही पार्टी कार्यालय में नहीं जाने दिया जाएगा, क्योंकि उनके समर्थकों का कहना है कि हमें ही वहां पर जाने से अभी थोड़ा परेशानी हो रहा है। आज कई पत्रकार भी जाना चाहें, पशुपति कुमार पारस उतने जवाब देते हुए नजर नहीं आए। तो पत्रकार अगर वहां पर जाते हैं तो पूछताछ होती है कार्यालय पर, और पूछताछ होने के साथ ही उन्हें जब यह कहा जाता है कि आप पत्रकार हैं तो फिर आप रुक जाइए, जो दस बजे के पहले ही जितने थे वह मिल लिए हैं और बाकी कई बातें। तो साफ है कि Chirag Paswan को भी लोक जनशक्ति पार्टी कार्यालय नहीं जाएंगे, यह उनका, यह उनके प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी का कहना था। और भी कई बातें उन्होंने बताई, बताई कि हमारी पूरी तैयारी हो चुकी है, लॉकडाउन प्रोटोकॉल में किस प्रकार से आशीर्वाद यात्रा निकालना है। जब पूछा यह गया कि क्या इस प्रोटोकॉल में ज़्यादा संख्याएं होगी तो सरकार और प्रशासन के तरफ से कुछ अड़चने भी आएगी, यानी कि आप प्रोटोकॉल तोड़ेंगे तो फिर आप पर, आपके भीड़ पर आपको उस पर कार्रवाई की जाएगी, तो फिर आप क्या करेंगे? तो उनका कहना था कि हम लॉकडाउन के पालन करेंगे और जिस प्रकार से संख्या है उन तमाम संख्या को भी हम मद्देनज़र मैनेज करेंगे। अब देखना यह है कि Chirag Paswan पटना आएंगे तो अपने कार्यालय जाते हैं या नहीं, यह एक बड़ा सवाल है। तो उनके प्रदेश अध्यक्ष कहते हुए नजर आए हैं कि वह अपने प्रदेश कार्यालय नहीं जाएंगे।
तो यानी कि यह माना जाए कि अभी अध्यक्ष पशुपति कुमार पारस का वहां पर अभी दबदबा है, क्योंकि इनके कार इनके कार्यकर्ता Chirag Paswan के जो करीबी नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, जो तैयारी कर रहे हैं, वह वहां से नहीं हो रहा है जो उनका कार्यालय है। अभी के लिए इतना ही कहेंगे। तमाम जानकारी के लिए आप Jhakas Bharat चैनल देखते रहें। फिलहाल यह Chirag Paswan को लेकर यह खबरें थी। वह पटना आएंगे तो सीधे हाजीपुर जाएंगे, अपने कार्यालय नहीं जाएंगे, इसी को लेकर यह खबरें थी। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो कर लीजिएगा और फेसबुक पेज को भी लाइक करिएगा, ट्विटर और इंस्टाग्राम को भी फॉलो फॉलो करिएगा। और मेरा नाम हुआ रविकांत, धन्यवाद।